afghanistan में taliban की एक और क्रूर हरकत सामने आई है। खबर है कि taliban ने afghanistan की जूनियर राष्ट्रीय volleyball महिला खिलाड़ी का सिर कलम कर दिया था। टीम के कोच के बयान के आधार पर यह खबर सामने आई है। आपको बता दें कि इस जूनियर खिलाड़ी का नाम महजबीन हाकिमी है और ये महिला जूनियर volleyball टीम में खेलती थी। एक कोच ने ये आरोप लगाया है कि taliban ने इस लड़की का सर कलम करके उसकी हत्या कर दी थी। ये हत्या अक्टूबर महीने की शुरुआत की बताई जा रही है। एक इंटरव्यू में कोच ने कहा कि महजबीन हकीमी नाम की इस खिलाड़ी की अक्टूबर के शुरुआत में taliban ने हत्या कर दी थी। हालांकि ये खबर सामने नहीं आई थी क्योंकि इस घृणित हत्या के बारे में taliban की ओर से किसी को भी बात करने से मना किया गया था। महजबीन अशरफ गनी की सरकार के गिरने से पहले काबुल म्युनिसिपैलिटी volleyball क्लब की ओर से खेलती थी। आपको बता दें कि वह क्लब की स्टार खिलाड़ी थी। फिर कुछ दिन पहले उनकी सिर कलम की हुई तस्वीर सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल होने लगी। taliban के सत्ता में आने के बाद खेलों, खासतौर पर महिलाओं के खेलों पर कड़े प्रतिबंध लगाने शुरू कर दिए गए हैं। देश में काफी कम महिला खिलाड़ी बची है, साथ ही ज्यादातर खिलाड़ी देश से बाहर निकल चुकी हैं।